क्या आप जानते हैं कि आपके चेहरे की सबसे खूबसूरत और attractive पार्ट आपकी आंखें हैं? और ये आंखें और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखते हैं तब जब आपके आईब्रोज और आईलैशेस घने और लंबे होते हैं। लेकिन बहुत कम लोगों का ही ऐसा होता है। ज़्यादातर लोग सिर्फ मेकअप का यूज़ करके ही अपने आंखों को खूबसूरत बना लेता है। इससे आंखें तो खूबसूरत बन जाते हैं, लेकिन जो मेकअप प्रोडक्ट्स यूज़ किया जाता है उसके कारण आंखों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी पहुंचता है। आप अपने आंखों के पलकों को लंबे और घने दिखाने के लिए जो फेक आईलैशेस या मस्कारा का यूज़ करते हैं, उसके कारण आपके जो रियल आईलैश है वो गिरने लगते हैं और उसकी क्वांटिटी धीरे-धीरे कम हो जाते हैं। अब आप कहेंगे कि हम क्या मेकअप का भी यूज़ ना करें? मेकअप का यूज़ आप बिल्कुल कीजिए, लेकिन महीने में अगर आप दो से तीन बार मेकअप यूज़ करते हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप रेगुलर घर से बाहर जाते हैं और रेगुलर मेकअप का यूज़ करते हैं तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और इस प्रॉब्लम का एक बहुत आसान सा सोल्यूशन मैं आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आप सोचिए, अगर ऐसा हो कि आपको मेकअप की भी ज़रूरत ना पड़े और आपकी आंखें नेचुरली खूबसूरत दिखे तो कैसा रहेगा? बढ़िया है ना? तो आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा ही रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिससे आपकी आईब्रो और आईलैशेस ग्रो करेंगे, वो थिक बनेंगे, घने बनेंगे, लंबे बनेंगे और आपकी आंखें नेचुरली खूबसूरत दिखेंगी। इसके लिए मैं एक डीआईवाई serum बनाऊंगी। अगर आप इस सीरम को घर पर बनाकर रेगुलर यूज़ करते जाएंगे तो दो तीन हफ्ते के अंदर आप फ़र्क देख पाएंगे। तो ज़्यादा बात ना करके सीधा वीडियो की ओर बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि इस सीरम को कैसे तैयार करना है। सबसे पहले एक छोटा सा बोल लेंगे, फिर उसमें डाल देंगे one teaspoon aloe vera gel. Next इसमें ऐड करेंगे castor oil. Castor oil eyebrow और आईलैशेस को ग्रो करने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। यहाँ पर हम वन टीस्पून एलोवेरा जेल में थ्री टीस्पून जितना कैस्टर ऑयल डाल रहे हैं और लास्ट में इसमें हम ऐड कर देंगे एक विटामिन ई के कैप्सूल। कैप्सूल को थोड़ा सा छेद करके उसके अंदर का जो ऑयल है उसे इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास विटामिन ई ऑयल अवेलेबल है तो आप उसके भी कुछ ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो तीनों इंग्रेडिएंट्स ऑलमोस्ट मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। और इसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा सा लिक्विड ही है और इसे लिक्विड जैसा ही बनाना है ताकि आईब्रोज और आईलैशेस पर लगाते वक्त आसानी हो। लेकिन अगर आप इसे थिक क्रीम जैसा बनाएंगे तो लगाते वक्त दिक्कत हो सकती है। इस सीरम को स्टोर करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक पुराना खाली मस्कारा बॉटल और इस बॉटल को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है, ये पूरी तरह से साफ है, आप देख सकते हैं। अब इस सीरम को मैं इस बॉटल में फिल कर लूंगी और इसे फिल करने के लिए मैं एक ड्रॉपर का हेल्प ले रही हूँ। ड्रॉपर की मदद से इस सीरम को मैं इसलिए भर रही हूँ ताकि ये इधर-उधर ना गिरे।
सीरम को मैंने बॉटल में भर लिया है। अब इसके ढक्कन को हम बंद कर देंगे। तो ये हमारा DIY serum ready है। आप इस सीरम को तीन से चार हफ्तों तक रूम टेम्परेचर में रखकर यूज़ कर सकते हैं और इसे किसी भी बॉटल में स्टोर कर सकते हैं। तो देखा आपने, ये सीरम कितनी आसानी से तैयार हो गया है। इस सीरम को आप रात को सोने से पहले अप्लाई करें, लेकिन उससे पहले अपने नाइट स्किन केयर रूटीन को कंप्लीट कर ले। अपने night skin care routine complete कर लेने के बाद इस सीरम को आप इस तरह से लीजिए, फिर अपने आईब्रो के ऊपर ऐसे लगा लीजिए। दोनों साइड के आईब्रो में इस तरह से आप लगा लीजिए, फिर इसे अपने आईलैशेस पर लगा ले और बस इसी तरह से रात भर रहने दें। इस तरह से अप्लाई कर लेने के बाद आप सो जाए और सुबह उठकर अपने फेस को अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। और अगर आपके पास इस तरीके का कोई ब्रश नहीं है और आपने इस सीरम को दूसरे किसी कंटेनर में स्टोर किया है, तब आप कैसे यूज़ करेंगी? तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो सीरम है उसको अपने फिंगर पर ले लीजिए, थोड़ा सा ले लीजिए, फिर इसे अपने आईब्रो पर लगाएं और उसी तरह से अपने आईलैश पर भी इस तरह से लगा लें। बस इसी तरह से आप अप्लाई कर लें। तो इस सीरम को कैसे तैयार करना है, कैसे यूज़ करना है, कब यूज़ करना है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई है। अब इस सीरम को आप अपने घर पर बनाएं और इसको यूज़ करें, फिर इसका मैजिक देखें। कुछ ही हफ्तों के अंदर आप नोटिस कर पाएंगे कि जो आपके आईब्रो है वो काफ़ी ज़्यादा थिक हो गया है, जो आई लैशेस है वो लंबे और घने बन गए हैं और आपकी आंखें नेचुरली खूबसूरत लगने लगे हैं। और अगर आज का ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो, थोड़ी सी भी जानकारी इससे मिली हो, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दे, अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो इसी तरह के और भी नए नए वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ।